आपका स्वागत है हमारे चैनल Educational kranti में। दोस्तों आज हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं आपकी स्ट्रेटेजी के बारे में। अगले आपके 18 दिनों के अंतर्गत आपकी स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए आपके एग्ज़ाम के लिए, आपको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन किस प्रकार से करनी है उसके बारे में कुछ आपको रिव्यू देने का प्रयास करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हमने हमारे द्वारा Bnp dewas के लिए जो आपका सब्जेक्ट के सर्वे कराया था, इस सर्वे में दोस्तों कुछ आंकड़े भी निकल कर आए हैं। दोस्तों उन पर भी दोस्तों यहाँ चर्चा करने वाले हैं। सर्वे का नतीजा दोस्तों आप यहाँ देख लें तो सर्वे का नतीजा देखें तो दोस्तों यहाँ पर सर्वे में जो जानकारी निकली है दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो जानकारी निकली है वो यह निकली है कि किसी ऑल सब्जेक्ट में जो है बहुत सारे लोगों को डाउट है। इसके बारे में बताइए कि अब आपने यदि कुछ भी नहीं पढ़ा है तो अब आपको क्या करना है। इसके अलावा दोस्तों इंग्लिश में बहुत ज़्यादा लोगों को कन्फ्यूजन है कि इंग्लिश में टफ पड़ रही है। इसके अलावा रीजनिंग में बिल्कुल कठिन नहीं पड़ रही है किसी को भी। लेकिन दोस्तों यदि आप रीजनिंग साधारण करते हैं तो दोस्तों अलग बात है, लेकिन दोस्तों यहाँ बैंकिंग रीजनिंग थोड़ी टफ होती है, यहाँ पजल वगैरह आते हैं दोस्तों। इसके अलावा मैथ्स मैथ्स में जो है सत्रह परसेंट लोगों ने कहा है कि ये कठिन पड़ रहा है। इसके अलावा जीए में जो है उन्नीस परसेंट लोगों ने कहा है कि इन्हें कठिन पड़ रहा है। बाकी दोस्तों इंग्लिश और ऑल सब्जेक्ट यहाँ जो है दोस्तों ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिले हैं। दोस्तों इसके बारे में आपको बताएंगे कि ऑल सब्जेक्ट भी यदि आपको नहीं आना है तो अब आपको 18 दिनों में करना क्या है। चलिए दोस्तों यहाँ वीडियो शुरू कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ सबसे पहले आपको जो जो सोए हुए कैंडिडेट हैं उनको बता दें कि यहाँ पर चार पोर्शन आपके आने वाले हैं। यहाँ पर जनरल अवेयरनेस होगा, इंग्लिश होगा, रीजनिंग होगा और मैथ्स होगा, जिसमें कि दोस्तों आपका चालीस नंबर, चालीस नंबर, चालीस चालीस क्वेश्चन सभी में होंगे और चालीस चालीस नंबर होंगे, जो कि 160 नंबर का यहाँ पर होगा। इसके अलावा इसमें जो है 120 मिनट आपको दिए जाएंगे। टाइमिंग के हिसाब से आप देख लें कि टाइमिंग आपको 120 मिनट मिलने वाली है, जिसमें कि आप यदि देखें तो इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस को हटा दें तो इसमें मान लीजिए आप 60 मिनट लेते हैं तो 60 मिनट में 80 क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं, जो कि आपको एक मॉडरेट लेवल के होंगे, क्योंकि इस यहाँ पर जो जो है दोस्तों समय फिर भी आपको काफ़ी मिल रहा है। जैसे कि आप आईबीपीएस की जो है, आईबीपीएस की जो क्लर्क की जो है प्री की आप यदि लगा रहे हैं टेस्ट सीरीज़ तो दोस्तों उसमें 60 मिनट में यहाँ पर 100 क्वेश्चन होते हैं, जिसमें कि 70 क्वेश्चन यहाँ पर मैथ्स और रीजनिंग से होते हैं, बाकी 30 क्वेश्चन इंग्लिश से होते हैं। तो दोस्तों इसमें जो है दोस्तों आपकी टाइम को जो कवर करना है आप दोस्तों उसको भी यहाँ पर कवर कर पाएंगे यदि आप टेस्ट सीरीज़ लगा रहे हैं। लेकिन दोस्तों अब आपको करना क्या है उसके बारे में आपको बता दें। दोस्तों यहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम है एक सौ एक सौ साठ मार्क्स का होगा और 160 ही दोस्तों आपको यहाँ पर जो है नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये भी आपको बता दें, जो सोए हुए विद्यार्थी हैं उनको बता दें। और दो घंटे का ये एग्ज़ाम होने वाला है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर डेली दो टेस्ट, जो टेस्ट सीरीज़ है दोस्तों, आपने आईबीपीएस की ले लें, आप आईबीपीएस की क्लर्क की ले लें, प्री का जो एग्ज़ाम होता है उसकी टेस्ट सीरीज़ जो टेस्ट है उसको दो ले लें दोस्तों। उसमें आपको दोस्तों दो टेस्ट मिनिमम लगाने हैं रोज़, सुबह और शाम लगाइए। और सुबह दोस्तों लगाने के बाद दोस्तों इसके बाद एनालिसिस कीजिए, टेस्ट को एनालिसिस कीजिए। एनालिसिस क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर कुछ बच्चे होंगे जिससे कि जो सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों जो क्वेश्चन बच जाए उनको भी आपको बाद में टाइम लेके अपना बाद में भी टाइम जब आंसर की देखेंगे तो उस समय आपको वो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। कोई पजल हो उसको सॉल्व करने का प्रयास करना है। इसके अलावा आप इन क्वेश्चनों में किस जगह पर फंस रहे हैं, कौन सा चैप्टर आपको कठिन पड़ रहा है, उस चैप्टर को दोबारा से आपके थ्योरी थ्योरी वाली बुक में जाके देखिए। जैसे मैथ्स की है तो मैथ्स में आप बुक में जाके देखिए किस प्रकार से वो आप किस जगह पर वो उसमें फंस रहे हैं, उस चीज़ को आप सॉल्व कीजिए और फिर दोबारा से दोबारा से देंगे तो दोस्तों दोबारा से वो क्वेश्चन आएगा और उस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना उस समय आसान हो जाएगा, क्योंकि आपने उस कन्फ्यूजन को सॉल्व कर लिया है। ऐसा करिए दोस्तों, इसके इससे जो है आपकी मैथ्स रीजनिंग और यहाँ पर मैथ्स रीजनिंग इंग्लिश काफ़ी इंप्रूव होगी यदि आप इस चीज़ को अपनाते हैं। आपने अभी कुछ भी नहीं किया है, लेकिन आपने ये तीन यह जो हम हमारे द्वारा बताए जा रहे हैं इनको भी फॉलो करते हैं नियमों को, तो भी आप यहाँ पर काफ़ी कुछ कर पाएंगे। दोस्तों टेस्ट लगाना है, उसके बाद जो है दोस्तों कन्फ्यूजन जिस जिन भी चैप्टर पे है दोस्तों उनको आपको सॉल्व करना है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर इंग्लिश के बारे में यहाँ पर डाउट था सत्ताईस परसेंट लोगों को, तो दोस्तों इंग्लिश में आप कुछ मत कीजिए, जो हमारे द्वारा बताया जा रहा है सिर्फ वही कीजिए। आप ग्रामर कर लीजिए, वोकैबुलरी कर लीजिए, इसके अलावा स्पॉटिंग एरर कर लीजिए, इसके अलावा जो है कॉम्प्रहेंसिव पैसेज मेकिंग और जंबल वर्ड और सेंटेंस फार्मिंग, बस इसलिए इसके अलावा दोस्तों ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलने वाला है। यदि आपको इंग्लिश में काफ़ी कन्फ्यूजन होती है, काफ़ी टफ लगता है सब्जेक्ट, तो सिर्फ इस इन चीज़ों से बाहर मत जाइए, इन्हीं इन सारी इन सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लीजिए और आप टेस्ट लगाइए। टेस्ट में आपको इनके क्वेश्चन लेंगे तो आपको वो जो पढ़ा हुआ है उसको लगाना काफ़ी आसान हो जाएगा, उन नियमों को लगाना आसान हो जाएगा। ज़्यादा कुछ नहीं होता दोस्तों, ग्रामर में कुछ नियम होते हैं, उन नियमों पर ही सारी चीज़ें चलती हैं, उन्हीं पर क्वेश्चन डिसाइड होते हैं। तो दोस्तों इंग्लिश से घबराना नहीं है आपको, इस प्रकार से आप यहाँ पर इंग्लिश को भी कर लेंगे। इसके अलावा बात करें आपके जीए, जीए में दोस्तों काफ़ी लोगों को डर लग रहा है कि बहुत बड़ा होता है, एक तो इनका ब्रॉड लेवल का होता है जीए, तो दोस्तों इस, इससे डरना नहीं है। इसमें आप आपको करना क्या है, सीधा आपको दोस्तों करंट अफेयर करना है सिक्स मंथ का, सिर्फ सिक्स मंथ का, वन ईयर मत जाइए दोस्तों, नहीं तो फंस जाएंगे। समय बहुत कम है आपके पास, सिर्फ अठारह दिन है दोस्तों। यहाँ पर से आपको सिर्फ करंट अफेयर करना है, नेशनल, इंटरनेशनल और जो है सिक्स मंथ का, वो भी कोई एक बुक ले लीजिए, मेन मेन टॉपिक देख लीजिए। इसमें दोस्तों आपको क्या करना है, विशेष तौर पर जो करना है major finance and economics news, ये आपके लिए मेजर हो जाता है। इस इस टॉपिक को विशेष तौर पर देख लीजिएगा दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आपको बजट देख लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों बुक और ऑथर कोई नई बुक लॉन्च हुई है। इसके अलावा जो है अवार्ड कोई लॉन्च हुए हैं। इसके अलावा दोस्तों इसके अलावा जो दोस्तों डिस्कवरीज को देख लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको दोस्तों राज्यपाल देखना है, मुख्यमंत्री जो कि चेंज हुए हैं हाल ही में सारे देश के। इसके अलावा आई बी पी एस का एक पैटर्न है कि आपको जो है सारे देशों की मुद्राएं और राजधानी याद होनी चाहिए। इनफैक्ट सारे देशों की ना हो तो भी दोस्तों जो देश करंट में होता है, करंट में होता है मीन्स मोदी जी किसी यात्रा पर गए किसी देश में, तो उस देश की आपको राजधानी और मुद्रा याद होनी चाहिए। इस प्रकार से दोस्तों आपको ये करेंसी और कैपिटल का एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन कम से कम मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों आईपीएल हाल ही में हुआ है, इससे संबंधित क्वेश्चन मिल सकते हैं, वैक्सीन से संबंधित क्वेश्चन मिल सकते हैं, कोरोना से नो, नोबेल प्राइज़ मिले हैं तो नोबेल प्राइज़ के आप सारे रट लीजिएगा दोस्तों। इकोनॉमिक में किसको मिला है, फिजिक्स केमिस्ट्री में किसको मिला है। इसके अलावा ओलंपिक जो हुए हैं, पैरालंपिक हुए हैं, ओलंपिक पैरालंपिक दोनों को कवर करिएगा। इसके अलावा चर्चित व्यक्ति जो हाल ही में रहे हैं उनको कवर कीजिएगा मात्र छः महीने के। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर पुरस्कार, सम्मान और सूचकांक, इन सारी चीज़ों को करना है। तो जीए में सिर्फ आपको इन्हीं सी चीज़ों को कवर करना है दोस्तों, जो आपको बताया है सिर्फ इन्हीं को कवर कीजिएगा। आप उन चीज़ों को मत पढ़िए, आप भूगोल मत पढ़िए, हिस्ट्री मत पढ़िए, इन सारी चीज़ों को मत पढ़िए। यदि आपको भूगोल या हिस्ट्री कवर भी करना है तो कैसे करिए दोस्तों, जैसे कि आपको जैसे कि आपको दोस्तों जैसे कि मोदी जी किसी यात्रा पर गए, जैसे आज केदारनाथ गए थे, तो दोस्तों केदारनाथ में कौन सी नदी बहती है उसको समझ लीजिए, उससे रिलेटेड करके ही आपको क्वेश्चन यहाँ मिलने वाला है। इस प्रकार से दोस्तों आप पढ़ेंगे तो दोस्तों आपको काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। इसके अलावा दोस्तों आपको मैथ्स में क्या करना है, तो दोस्तों मैथ्स में जो है आपको सिंप्लीफिकेशन करना है। सिंप्लीफिकेशन के आपको काफ़ी क्वेश्चन मिलने वाले हैं। आईबीपीएस का जो पैटर्न होता है दोस्तों उसमें सिंप्लीफिकेशन के काफ़ी क्वेश्चन मिलते हैं, लेकिन दोस्तों सिंप्लीफिकेशन आसान नहीं है बैंकिंग वाला, आपको टाइम लेना, टाइम लगेगा, लेकिन वहाँ पर टाइम कम होगा। तो दोस्तों इसके लिए ही हम बोल रहे हैं आपको टेस्ट सीरीज लगाइए। आप टेस्ट सीरीज लगाएंगे, आप अप्रॉक्सीमेशन सीखेंगे, अप्रॉक्स कैसे लगाना है। इसके अलावा दोस्तों आपको प्रॉफिट प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन मिलेगा, मिक्सर का क्वेश्चन मिलेगा। इसके अलावा सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, इनकी शॉर्ट ट्रिक्स आप देख लीजिएगा, इनमें काफ़ी टाइम लग जाता है कई बार, या फिर दोस्तों जब आप परीक्षा दे रहे हो तो आप इन्हें छोड़ भी सकते हैं यदि आप फंस जाएँ तो। पजल को भी आप फंस जाएँ तो छोड़ सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इससे आपका पूरा पेपर ख़राब हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों आप वर्क एंड टाइम करिएगा, डिस्टेंस टाइम डिस्टेंस करिएगा, और इसके अलावा आपको डाटा इंटरप्रिटेशन ये काफ़ी आ रहा है आजकल दोस्तों, इसको आप जरूर कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों रेशो कर लीजिएगा, नंबर सिस्टम, इससे भी जो है दोस्तों काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, इसे भी आप इंप्रूव करिएगा। इसके अलावा दोस्तों परसेंटेज आप कर लीजिएगा, नंबर सीरीज सिस्टम कर लीजिएगा, सीक्वेंस सीरीज़ भी आपको देखने को मिलेगी, काफ़ी सीक्वेंस सीरीज़ आपको देखने को मिलने वाली है यहाँ पर। दोस्तों इतना मैथ्स का पैटर्न है, इस मैथ्स का पैटर्न जो है आपका जो आईबीपीएस की आप टेस्ट सीरीज़ यदि लगाएंगे, आईबीपीएस की जो आईबीपीएस की जो है टेस्ट सीरीज लगाते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर जो है आपको काफ़ी कुछ कवर हो जाएगा। इसमें होगा क्या, जैसे कि आप क्वेश्चन लगा रहे हैं और आपसे वर्क और टाइम का क्वेश्चन नहीं बनता है, तो इसको दोबारा से जाइए, कॉन्सेप्ट देखिए किस प्रकार से कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए और दोबारा से फिर टेस्ट सीरीज लगाइए, दोबारा से वो क्वेश्चन आता है तो दोस्तों आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो एटलीस्ट दो बार में तो आपका क्लियर हो जाएगा, आपको वो फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों आपको करना क्या है रीजनिंग में, रीजनिंग में वैसे तो जो हमारे पास सर्वे किया गया उसमें बहुत कम लोगों को समस्या थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर लॉजिकल रीजनिंग कर लीजिएगा, यहाँ पर सीरीज़ कर लीजिएगा, इस पर यहाँ पर रैकिंग, रैकिंग इससे दो, जो है दोस्तों काफ़ी क्वेश्चन मिलने वाले हैं रैकिंग से। इसके अलावा दोस्तों डाटा सफिशिएंसी से भी मिलेंगे, मिलेंगे बिल्कुल आपको, डाटा सफिशिएंसी भी से भी मिलेंगे, सिटिंग अरेंजमेंट, सिटिंग अरेंजमेंट और पजल, इनसे तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। और ये ही जो है आपके सीधे सीधे पाँच नंबर दे जाते हैं, यदि आपसे बन जाते हैं तो सीधे सीधे आपको पाँच क्वेश्चन उसी पर होते हैं और आपको सीधे यहाँ पर फ़ायदा मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको बात करें तो यहाँ पर सिलोजिज्म से भी दो तीन क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे, बिल्कुल गारंटी के साथ देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको इनपुट आउटपुट कोडिंग से भी यहाँ पर देख, देखने को मिलेंगे। लेकिन दोस्तों आपको जो टफ पोर्शन होगा वो दोस्तों आप पजल, पजल कर लीजिएगा और सिटिंग अरेंजमेंट, पटल पजल और सिटिंग अरेंजमेंट दोस्तों यहाँ पर करना आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि बैंकिंग का जो होता है वो टफ होता है, कई बार जो है लिंक छोड़ देते हैं आखिरी में, आपको पूरा नहीं समझाया जाता सिटिंग अरेंजमेंट, हर व्यक्ति कहाँ बैठा है, एक आध लिंक छोड़ दी जाएगी और उसके बाद आपसे पूछा जाता है, तो आप दोस्तों क्लियरली ग्राफ नहीं बना पाते हैं उस सिटिंग अरेंजमेंट का। इसमें भी दोस्तों काफ़ी टाइम लग जाता है आंसर निकालने में, इसलिए दोस्तों आप यहाँ पर टेस्ट सीरीज लगाइए और बार-बार कोशिश कीजिए तो आपसे ज़रूर बनेगा। टाइम निकल भी जाए आपका तो आप जब आंसर देखेंगे तो आप उस पजल को बनाने का प्रयास कीजिए। इसके अलावा दोस्तों आप पजल और सेटिंग अरे पटल पजल और सेटिंग अरेंजमेंट पे दोस्तों अलग से भी अपने टेस्ट मारिए, अपने जो ऑफलाइन में आपके पास होंगे कोई भी बुक में, उससे दो, दोस्तों यहाँ पर टेस्ट मारिए, आपके पजल की जो इम्प्रूव होगी माइंड पावर दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको मात्र 18 दिन बचे हैं। 18 दिन में दोस्तों आप यही हमारी यह हमारी फॉलो कीजिए, जिसमें कि आपको दो टेस्ट मारना है रोज़, उसका एनालिसिस करना है, जो चैप्टर कमज़ोर है उस चैप्टर को आपको जो है फोकस करना है, उसका क्लियर करना है कॉन्सेप्ट। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसके बाद दोस्तों करंट अफेयर के लिए सिक्स मंथ का करंट अफेयर पढ़ना है, जो प्रमुख टॉपिक हमारे द्वारा बताए गए हैं उन टॉपिक को कवर करना है। इतना यदि आप कर लेते हैं दोस्तों, बस इतना ही करना है आपको, उसके बाहर मत जाइएगा। इतना ही आप कर लेते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा आपकी एग्ज़ाम में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर यदि बात बात करें तो आपको यदि देखें तो दोस्तों आप अठारह दिन अठारह दिन में जो है दोस्तों पीछे मुड़कर नहीं देखना है, कितना कंपटीशन है, मैं कर सकता हूँ, मैं नहीं कर पाऊँगा, इस प्रकार की सोच आपके दिमाग में नहीं आना चाहिए। आपको उठो, जागो और प्रयत्न करो। आज भी इसी वक्त और आज से ही लग जाओ दोस्तों, आज से ही आप लग जाओ। आपके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है दोस्तों, लेकिन पाने के लिए आपके पास बहुत कुछ है दोस्तों।
तो दोस्तों आपको यहाँ पर लग ही जाना है, यहाँ पर लग ही जाना है दोस्तों, आप यहाँ पर लग जाइएगा। और यहाँ पर जो है दोस्तों एक क्वाइट दे देते हैं आपको कि कामयाबी मुझे ना मिले यह अलग बात है, पर मेहनत भी ना करूँ यह गलत बात है दोस्तों। मेहनत तो आपको करना ही है दोस्तों, मेहनत आप ज़रूर करिएगा। आप यदि कामयाबी मिले नहीं मिले ये आप नसीब पे छोड़िए, लेकिन दोस्तों आप मेहनत ही नहीं करें और फिर आप कामयाबी का सोचें कि कामयाबी मिल जाए तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आगे आपको बता दें कि दोस्तों आप इन वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा एक बार, जो भी हमारे साथ नए व्यूअर मुड़े जुड़े हैं आपके करंट bnp से, तो दोस्तों ये वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अलावा दोस्तों आप कंपटीशन भी देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको ये पैटर्न भी देख लेना है। ये पैटर्न वाला वीडियो दोस्तों आपको बहुत फ़ायदा देने वाला है, इसमें आपको डिटेल में बता दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको जो है typing test result से संबंधित भी वीडियो दिया गया है, जिसमें कि आपका रिजल्ट आखिरी में किस प्रकार का आता है उसके बारे में आपको बताया गया है। बाकी दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।